सो हेलो बच्चों, welcome back to my another video. And आप देख रहे हैं Union Pathsala एंड Unionpathsala आप सभी बच्चों का वेलकम करती है। आज हम देखने वाले हैं What is molecule. क्या देखने वाले हैं कि Molecule kya hota hai, ठीक है। उसके बाद Molecule कहाँ से आया, ये जो वर्ड है Molecule कहाँ से आया, Molecule एक्चुअली में होता क्या है। इससे पहले मैंने video बनाई है एटम, एटम क्या होता है। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो वो video जाके मेरे चैनल पे देखें एंड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा उस चैनल का लिंक। तो चलिए आगे देखते हैं What is molecule. इससे पहले इस टाइप का video आपने कभी नहीं देखा होगा कि इतना डीप नॉलेज Molecule के ऊपर कोई नहीं आपको बताएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को, और video पर नए हैं तो like से subscribe जरूर लगाएं और घंटी के आइकन को दबाना ना भूलें लेटेस्ट video पाने के लिए। चलिए सबसे पहले कुछ भी हम पढ़ते हैं तो उस जानते हैं उसका फादर कौन है, ठीक है। अगर आसपास के आप मोहल्ले में आपके बच्चे अगर गलती करते हैं तो वहाँ के जो सोसाइटी के लोग रहते हैं वो क्या पूछते हैं, आपके फादर कौन है, ठीक है, आपके कर्ता धर्ता कौन है। तो who is the father of molecule? Avogadro, Amedeo Avogadro created the word molecule. ये कौन दिया था? एवोगैड्रो दिया था। आप एवोगैड्रो फिजिक्स में भी पढ़ोगे और केमिस्ट्री में भी पढ़ोगे, ठीक है। तो एवोगैड्रो कब दिया था? तो 1811 में दिया था। The word molecule, the word molecule, ठीक है। अब देखिए, इससे पहले आपने शायद ही कभी सुना होगा कि केमिस्ट्री का कोई मदर भी है, तो वो मैं बता देता हूँ मदर कौन है। Maria Anne Paulze Lavoisier, the mother of modern chemistry, ठीक है। आपसे कभी कोई भी पूछे कि फादर तो बता दे, फादर क्या है? एंटोइन लेवोसियर, और मदर कौन है? पॉजल लेवोसियर, ठीक है। एनी, मैरिया एनी पॉजल लेवोसियर कौन है? केमिस्ट्री का मॉडर्न मदर है, ठीक है। जो सबसे पहला Molecule आया था, जो फर्स्ट Molecule आया था, ठीक है, वो था हीलियम हाइड्राइड। क्या था? Helium hydride was the first primordial molecule. पहला, सबसे पहला Molecule जो हम लोग को देखने मिला था वो था हीलियम हाइड्राइड का, ठीक है। मोस्ट कॉमनली, मोस्ट कॉमनली हम लोग क्या देखते हैं, जानते हैं कि वाटर Molecule, वाटर Molecule सब जानते हैं कि दो, दो एलिमेंट या दो एटम से बना हो तो उसको Molecule बोलते हैं। एक से अधिक एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं? Molecule बोलते हैं। बट एक से अधिक वालों को ही हम लोग Molecule क्यों बोलते हैं, तो अभी हम इसी video में जानेंगे क्यों।
सबसे पहले बेसिक डिफरेंस देख ले हम लोग ये दोनों में कि Molecule और एटम में क्या डिफरेंस है, ठीक है। हमने इससे पहले एटम कवर किया, अब Molecule कवर कर रहा हूँ। तो एटम में ऐसे देखें तो देखिए इसमें एट प्रोटॉन हुआ, एट इलेक्ट्रॉन हुआ और एट न्यूट्रॉन हुआ। तो इसका हम इस किसका दिखा रहे हैं? ऑक्सीजन का दिखा रहे हैं। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? एट होता है। ओके, अब देखिए Molecule की बात करें तो Molecule में क्या है, एक ऑक्सीजन है, दो हाइड्रोजन है, तो ये वाटर। तो वाटर क्या है? कंपाउंड कभी मत बोलिएगा, वाटर को हम लोग बोलते हैं Molecule. क्या बोलते हैं जी? Molecule, ठीक है। अब वाटर को जो Molecule बोल रहे हैं वो क्यों बोल रहे हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहला हम लोग का रीजन दिमाग में क्वेश्चन उठता, उठता है, What is molecule. तो Molecule कुछ नहीं है, Molecule एक न्यूट्रल ग्रुप है। क्या है? न्यूट्रल ग्रुप, मतलब ना प्लस होगा ना माइनस होगा, of two or more atom held together by chemical bond, ठीक है। क्या है Molecule? क्या है? एक न्यूट्रल ग्रुप है, कोई न्यूट्रल ग्रुप हो सकता है। जैसे क्लास में बच्चे होते हैं तो देखना कोई बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होता है, कोई बहुत ज़्यादा नेगेटिव होता है और कोई न्यूट्रल होता है, जिसको किसी से कोई लेना देना ना, ना इसको पॉजिटिव से लेना देना ना नेगेटिव से, ये अपना मनमौजी में रहता है, इससे किसी को लेना देना नहीं होता है। तो ठीक है, तो वही वैसा ग्रुप जिसमें दो से अधिक हो और वो एटम साथ में मिले, ठीक है, साथ में अगर मिल गया तो वो बनाता, किसके थ्रू मिलता है? वो केमिकल बॉन्ड के थ्रू मिलता है, ठीक है, और वो बनाता है Molecule. क्या बनाता है? Molecule, ठीक है। यहाँ देखिए पोलर कोवेलेंट बोलते हैं इसको, वाटर को। यहाँ देखिए आयनिक, आयनिक में देखिए ये आपका न्यूट्रल बन रहा है। कैसे न्यूट्रल बन रहा है? Na होता है प्लस चार्ज पे और Cl होता है माइनस चार्ज पे, प्लस माइनस किट कट के क्या गया? जीरो। तो क्या हो गया? ये आयनिक बॉन्ड हुआ, मगर इसका देखिए हम दिया हुआ भी प्लस और माइनस, इसलिए इसको हम लोग Molecule बोलते हैं। एक और डेफिनेशन पढ़ ले बुकिश लैंग्वेज में कि What is molecule. तो molecule is a group of two or more atom that form the smallest identical unit which are pure substance can be divided and still remain the composition and chemical property of that substance. ठीक है, उसका केमिकल प्रॉपर्टी। एक और इसका डेफिनेशन है, a molecule is form when an atom bond with other atom. ठीक है, कोई एटम है, ये एटम है, दूसरे एटम के साथ ये क्या हो रहा है? बॉन्ड हो रहा है, जिसमें एटम और सेम एलिमेंट हो सकता है, वो सेम एलिमेंट और सी एल सी एल, तो इसको हम क्या बोल देंगे? Molecule बोल सकते हैं। As the first atom of those from different atom. ठीक है, ये अलग अलग भी हो सकता है और सेम भी हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि सेम हो, कोई ज़रूरी नहीं हो कि अलग अलग हो। तो मोस्ट कॉमन एट Molecule is water. ठीक है, एटम वर्सेस Molecule, सिंगल है तो उसको एटम बोले, दो है तो Molecule बोले, और दो से अधिक है एच टू ओ को हम लोग Molecule भी बोलते हैं, कंपाउंड भी बोलते हैं। ठीक है, तो कंपाउंड के बारे में नेक्स्ट video में हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट video हो या उससे ज़्यादा उसके नेक्स्ट का नेक्स्ट हो, तो कंपाउंड के बारे में आगे चल के देखेंगे। तो हमने एटम देख लिया और आज हम लोग Molecule देख रहे हैं, फिर देखेंगे हम लोग कंपाउंड के बारे में। ओके, तो यह देखिए कुछ, अ, मैंने एग्जांपल दिखाया आपको कि Molecule में H two O two N two H two O three, देखिए यहाँ भी प्लस है, यहाँ माइनस है, दोनों कट के जीरो हो गया, न्यूट्रल। तो सबसे इजी लैंग्वेज, इजी डेफिनेशन आप जो मैंने बताया कि न्यूट्रली टू और टू, टू से अधिक हो तो उसको हम लोग Molecule बोलेंगे। मीथेन, अमोनिया, ग्लूकोज, कैफीन, तो ये these are the molecules. Okay, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। एंड आपको video कैसा लगा, Molecule आपको समझ में आ ही गया होगा कि एक्चुअली Molecule hota kya hai. Molecule कुछ नहीं है, न्यूट्रल ग्रुप है, टू और मोर एटम साथ में जुड़ते हैं किसके थ्रू, केमिकल बॉन्ड के थ्रू। ठीक है, इसी को Molecule बोलते हैं। इसका फर्स्ट Molecule जो आया था हीलियम हाइड्राइड आया था। इसका मदर फादर के बारे में हम लोग जाने कि Molecule किसने दिया। चलिए मिलते हैं अगले video में। Thank you very much. और video पसंद आए जरूर like से subscribe लगाना यार। चलिए मिलते हैं अगले की video में। Bye bye, take care.